हेलो हाय फ्रेंड, मैं बिट्टू तिवारी। फ्रेंड्स आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। इससे पहले फ्रेंड्स आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमारे नए नए वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं CSIR NET दिसंबर 2019 पार्ट सी का क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 8। समझते हैं, ये क्वेश्चन बिल्कुल इजी क्वेश्चन है। यदि हम इसको बिल्कुल इजी वे में सॉल्व करें तो यहाँ से क्या होगा समझते हैं। देखिए यहाँ पे कहता है let n is greater than equals to 5 be an integer then which of the following statement are true statement. ठीक है, यहाँ पे आपको जो वर्क करना है कैपिटल एन जो है 5 या फिर 5 से ग्रेटर नंबर के ऊपर वर्क आपको करना है। ठीक है, अब यहाँ पे क्या है, ये जो आपको चार कंडीशंस गिवन है इनमें से जो है ये जो आपका सिर्फ इंटीजर देते हुए ये चार स्टेटमेंट दी है और आपको ये बताना है कि कौन सी स्टेटमेंट आपकी ट्रू स्टेटमेंट है। ठीक है, अब यहाँ पे जो है बिल्कुल यहाँ पे यदि हम एक लॉजिकल बेस यदि हम क्वेश्चन को सोल्व करें तो कैसे होगा। यहाँ पे जो भी वर्क करना है आपको एन की वैल्यू 5 या फिर 5 से ग्रेटर देन, अब 5 से ग्रेटर देन ले लीजिए या फिर 5, तो 5 के लिए तो ये सारी कंडीशन जो भी होंगी वैलिड होंगी। तो यहाँ से हम जो है बिल्कुल मिनिमम लेते हैं, क्या ले लेते हैं, कंडीशन यहाँ पे है n is greater than equals to 5, तो यहाँ से एन इज इक्वल्स टू हम ले लेते हैं 5 अपने सिंप्लीफिकेशन के लिए। तो अब देखेंगे n is equals to 5 है और यहाँ पे हम एक चीज़ देखिए, summation n varying from 1 to n 1 by n, summation n varying from 1 to n 1 by n, summation n varying from 1 to n 1 by n, summation n varying from 1 to n 1 by n इसके ऊपर है और 1 प्लस log n। यदि हम इसकी वैल्यू और इसकी वैल्यू देखें तो इसके अकॉर्डिंग हम less than equals to less than less than equals to और ग्रेटर देन इक्वल्स टू की जो भी लिमिटेशन है उसको तो हम कर सकते हैं कि कौन सा ऑप्शन इस कंडीशन को वैलिड है और कौन सा ऑप्शन इस कंडीशन को वैलिड नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पे हम आते हैं n is equals to 5, तो यहाँ से क्या हो जाएगा, पहले हम एक चीज़ यहाँ पे कर लेते हैं summation n varying from 1 to capital N 1 by n की वैल्यू कैलकुलेट। ठीक है, दूसरे पोजीशन पे हम करेंगे log n, क्या है log n की वैल्यू कैलकुलेट। ठीक है, मीन्स यहाँ पे n is equals to 5, तो यहाँ से आपको क्या मिल जाएगा log 5। ठीक है, तो यहाँ से log n की value n is equals to 5 means log 5 हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ से आपको जो है क्या मिलेगा, log 5 की जो वैल्यू होती है उसको हम आपको बता देते हैं, और 1 to 5 log 1 log 2 log 3 log 4 log 5 जो भी वैल्यू होगी उसको आप यदि रिमेंबर रख लेते हो तो एग्जाम के अंदर आपको बेनिफिट देगा। हो सकता है कि आगे भी ऐसे ही क्वेश्चन आपसे पुटअप कर लिए जाए। ठीक है, बिल्कुल ईजी होगा यदि आप इसकी वैल्यू याद रखते हो तो। ठीक है, log 5 की यदि हम वैल्यू बात करें तो ये आपका one point six zero nine four three seven nine one two four three four one, one point six zero nine four three seven nine one two four three four one. Okay, ये आपके लॉग फाइव की वैल्यू है। अब यहाँ पे जो है इसकी यदि हम बात करें तो ये आपको जो है n is equals to five, summation n varying from one to five one by n, ये आपको क्या मिलेगा, n is equals to one. चलिए समेशन को अलग अलग रखेंगे, इसको ब्रेक करते हैं, n is equals to one, that means one plus one by two plus one by three plus one by four plus one by five, ठीक है। अब यहाँ पे एलसीएम लेकर के सोल्व करें तो यहाँ से जो है फोर और टू का एलसीएम फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व फाइव जा सिक्सटी, ठीक है, सिक्सटी आपका एलसीएम हो जाएगा। और यहाँ से आपको मिलेगा सिक्सटी प्लस टू थ्री जा सिक्स थर्टी, तो यहाँ से आपको थर्टी मिलेगा, प्लस यहाँ से थ्री टू जा सिक्स ट्वेंटी, और यहाँ से जो है आपको फोर ट्वेल्व जा फिफ्टीन, तो यहाँ से आपको फिफ्टीन मिलेगा, और यहाँ से जो है फाइव, यहाँ से आपको ट्वेल्व मिल जाएगा, ठीक है। ऐड कर लेते हैं, तो यहाँ से क्या मिलेगा, फाइव टू सेवन, और यहाँ से जो है आपको वन टू टू फोर, और यहाँ से आपको जो है सेवन, फोर्टीन में से वन जाएगा thirteen, one thirty seven by sixty, ठीक है। अब इसको डिवाइड करके भी देख लीजिए, क्योंकि यहाँ पे पॉइंट में आपकी वैल्यू मिल चुकी है, पॉइंट में नहीं होगा, आप डिसाइड नहीं कर पाओगे कौन लेस है कौन ग्रेटर देन है, ठीक है। तो यहाँ से आपको जो है टू जाएगा one twenty, seven three minus two one, ये आपका वन सेवेंटी पॉइंट जाएगा वन सेवेंटी, फिर आपको जो है टू मिलेगा एट थ्री थ्री, ठीक है। आप करके देख लीजिए, यही मिलेगा two point two eight three three, okay. अब यहाँ पे जो है किसकी वैल्यू, इसकी वैल्यू यानी जी इक्वल्स टू फाइव के लिए आपने देखा, दैट मीन्स यहाँ पे पहले वाले ऑप्शन पे आइए, क्या है समेशन, यहाँ पे हम वैल्यू रखते हुए चलेंगे, n is equals to one to five, one by n less than equals to one plus log five, ठीक है, यानी इक्वल्स टू फाइव है तो हम फाइव के अकॉर्डिंग ही वर्क करेंगे, ओके। अब यहाँ पे जो है क्या हो जाएगा, summation n varying from one to five one by n, इसकी जो क्वांटिटी है वो आपको टू पॉइंट टू एट, ठीक है, ये आपको जो है टू पॉइंट थ्री हो जाएगा। चलिए हम ऐसा ही लिख देते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। Less than equals to one plus log five, अब इसके अंदर यदि हम वन ऐड करें तो टू पॉइंट सिक्स हो जाएगा, टू पॉइंट सिक्स। ये जो टू पॉइंट टू एट है that means two point Three less than equals to two point six. क्या ये क्वांटिटी 2.3 जो है 2.6 से छोटी है? यस। लेस देन की कंडीशन तो वैलिड है, दोनों में से कोई एक कंडीशन वैलिड जब ऐसा लिखा जाता है तो इसका मतलब एक कंडीशन वैलिड है, ये स्टेटमेंट ट्रू स्टेटमेंट है। ओके, क्या है जो आपका पहला वाला है ये आपका ट्रू है। सेकेंड पे बात करें, यही कहता है कि लेस देन, लेस देन की कंडीशन वैलिड है, यस यही वैलिड है, तो इसका मतलब सेकेंड ऑप्शन भी आपका ट्रू ऑप्शन है, ठीक ठीक है। थर्ड ऑप्शन पे आए तो यहाँ से आपको जो है क्या मिलेगा, ये आपका थर्ड ऑप्शन ये रहा, और यहाँ पे जो है आपको less than equals to log five, और ये वैल्यू आपकी क्या है two point three less than equals to log five की वैल्यू 1.6, ठीक है। ये आपका 2.3 है, ये आपका 1.6 है, क्या ये वैलिड है बताइए? 2.3 जो है क्या आपका लेस देन है 1.6 से? नहीं, ये जो आपका होगा 2.3, ये चीज़ें ट्रू है, one two point three greater than equals to one point six, ये तो ट्रू है, बट ये चीज़ें ट्रू नहीं है, ये रॉन्ग है। इसका मतलब जो आपका स्टेटमेंट थर्ड है, दैट मीन्स थर्ड ऑप्शन ये आपका रॉन्ग ऑप्शन है। फोर्थ ऑप्शन पे आइए, फोर्थ ऑप्शन में यही चीज़ है बट इसको साइन जो है अपोजिट करके लिखा है, दैट मीन्स ये चीज़ें तो ट्रू है। देखिए 2.3 greater than equals to 1.6, yes ये जो क्वांटिटी है बड़ी है किससे, 1.6 से, यस। तो इसका मतलब आपको जो फोर्थ स्टेटमेंट है ये भी आपकी ट्रू स्टेटमेंट है। क्वेश्चन नंबर एट्थ में यदि आपको log 5 की वैल्यू पता है और सिर्फ और सिर्फ आपने इतना ही कैलकुलेशन वर्क किया है तो बिल्कुल इजी तरीके से क्वेश्चन को आप सोल्व कर सकते हो और डेफिनेटली अपना 4.75 मार्क गेन कर सकते हो। क्या आपको टाइम कितना लगा? नियरली आप 3 टू 4 मिनट के अंदर सोल्व कर सकते हो, ठीक है। उसके लिए आपको प्रैक्टिस तो करनी होगी और अपना माइंड तो यूज करना होगा। ओके, log 5 की जो वैल्यू है log 1 2 3 4 5, maximum 5 तक आप यदि याद रख लेते हो तो ऐसा ही क्वेश्चन यदि आपसे पूछा जाएगा तो उसको आप इजी तरीके से सॉल्व कर सकते हो, जैसा कि हमने यहाँ पे किया है, ठीक है। और यहाँ पे आपका जो ट्रू ऑप्शन है पहला, दूसरा और चौथा आपका ट्रू ऑप्शन है, तीसरा यहाँ पे आपका रॉन्ग ऑप्शन है। Thank you friends for watching my video.